चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए। फोर क्यूब्स, चार क्यूब्स हैं, each of side three centimetre, जिनकी साइड कितनी है, थ्री सेंटीमीटर है, ठीक है। Are joined end to end, उनको हमने ज्वाइन कर दिया, मतलब एक क्यूब को दूसरे क्यूब से हमने ज्वाइन कर दिया। Find the surface area of resulting cuboid, तो वो क्यूबॉइड बन गया। तो हमें इसको क्या निकालना है, SURFACE AREA निकालना है। देखो कैसे करेंगे। देखो इसने क्या बोला है, इसने बोला है कि चार क्यूब्स हैं तो पहले चार क्यूब बना लेते हैं। क्यूब तो आपको पता ही है जो स्क्वायर से बनते हैं, एक क्यूब हो गया। अच्छा जो are join end to end, जो दूसरा क्यूब है ना वो यहीं पे ऐसे साइड में बना हुआ है। मान लो मुझे बनाना नहीं आ रहा, मगर मैं कैसे बनाऊँ, मान लो वो मैं थोड़ा गैप दे के बना रहा हूँ ताकि मैं आपको समझा सकूँ, बट मुझे समझ नहीं आ रहा मैं कैसे बनाऊँ। मैं समझाने के लिए आपको बना रहा हूँ, ठीक है, आप समझ जाना थोड़ा। दो हो गए, ठीक है, ऐसे फिर तीसरा हो गया, ऐसे फिर चौथा हो गया, ठीक है। ये आपको सब बना के नहीं दिखाना है, अगर आप बनाना चाहो तो ये सब मैं बना सकते हो। चार हो गए, ऐसे है ना, चार, चार हो गए। तो इसने बोला ये इस तरीके से बने हुए हैं और जो ये मतलब ये ऐसे जॉइन है, ये सारे जॉइन है आपस में, जॉइन है, ऐसे जॉइन, मतलब ये स्ट्रेट लाइन जा रही है, ये ऐसे जॉइन है, ऐसे ये स्ट्रेट लाइन जा रही है। तो देखो क्या समझ में आया। तो ये क्या होती है बच्चों, ये होती है लेंथ। तो लेंथ देखो कितनी है, ये तीन हो गई, ये तीन हो गई, ये तीन हो गई, ये तीन हो गई, तो एक दो तीन चार, छः, लेंथ हो गई हमारी बारह। जब ये सीधी लाइन बनेगी ऐसे तो हमारी लेंथ कितनी हो जाएगी, बारह। बाकी ब्रेथ तो हमारी रहेगी वही जो तीन है, देखो ये ये, ये जो लाइन है ना, ये जो लाइन है ये तीन ही रहेगी, इसमें कोई बदलाव नहीं आएगा, कोई चेंज नहीं आएगा। हाइट भी हमारी कितनी रहेगी, तीन रहेगी, क्योंकि ये जो लाइन है खड़ी हुई इसमें भी कोई चेंज नहीं आएगा। बट सिर्फ और सिर्फ इसकी लेंथ इंक्रीज हो जाएगी क्यूब की, तभी ये क्यूबॉइड कहलाएगा। क्यूबॉइड में बेसिकली क्या होता है, तीनों चीज़ें सेम नहीं होती, दो चीज़ें सेम हो सकती हैं, ब्रेथ हाइट ऐसे दो चीज़ें सेम हो सकती हैं, मगर देखो याद रखना लेंथ और ब्रेथ क्यूबॉइड में या फिर रेक्टेंगल में कभी भी सेम नहीं होती, ठीक है। हाँ ये दोनों सेम हो सकते हैं, कोई मसला नहीं है, ये दोनों सेम हो सकते हैं, कोई मसला नहीं है, मगर ये दोनों कभी सेम, लेंथ कभी भी ब्रेथ के बराबर नहीं होगी अगर आप रेक्टेंगल की बात करेंगे या क्यूबॉइड की बात करेंगे। क्यूबॉइड तो रेक्टेंगल से ही बनता है ना, इनकी बात करेंगे तो ठीक है। हाँ बाकी चीज़ें सेम हो सकती हैं, ब्रेथ हाइट जैसे लेंथ हाइट, ठीक है। चलिए तो अब क्या हुआ, अब हम समझ गए, अब हम ये समझ गए। अगर आपको डायग्राम बना सको आप अच्छे से, मुझसे तो बनना नहीं चारों को ज्वाइन करके, अगर आप बना सकते हो तो आप बना देना। हम कर, करेंगे कैसे, देखो हम लिखेंगे साइड ईच, हाँ हम लिखेंगे four cubes each of side three centimetre are join together, ठीक है। तो हम लिखेंगे साइड ऑफ अ क्यूब कितनी है, थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। अब साइड ऑफ अ क्यूब कितनी है, थ्री सेंटीमीटर हो गई। अब हमने लिखा आफ्टर जॉइनिंग, ठीक है, आफ्टर जॉइनिंग फोर क्यूब्स, ठीक है, after joining four cubes each of side three centimetre, ठीक है। तो क्या होगा, हमने कहा after joining four cubes each of side three centimetre it will become a cuboid, cube बन जाएगा। हैंस लेंथ ऑफ क्यूबॉइड, ठीक है, breadth of cuboid, height of cuboid, length कितनी जाएगी बच्चों, थ्री मल्टीप्लाई फोर बारह सेंटीमीटर, और ये हमारी जो है दोनों की दोनों चीज़ें सेम रहेंगी। इतना आपको लिख देना है, ठीक है। इतना लिखने के बाद आपको क्या करना है, final surface area, surface area of cuboid. इसको आप अगर मुझसे अच्छा लिख सकते हैं तो आप लिख सकते हैं, कोई मतलब ऐसा कुछ नहीं कि मैंने ऐसा लिखा है तो आपको ऐसा ही लिखना है, ठीक है। आपको बस क्वेश्चन समझ में आना चाहिए, आपकी क्लास में टीचर कैसे करा रही है, उसने क्या लिखने के लिए बोला है, आपको वो अच्छा लगता है, आपको ये अच्छा लगता है, बस आपको समझ में आना चाहिए और आप समझा सकें दूसरे को। जब आप करें अपनी कॉपी पे, अपने रजिस्टर में, एग्जाम में करें, किसी को समझाएं तो इस तरीके से करें कि वो समझ में आ जाए। जैसे मैंने कहा भाई देखो साइड ऑफ अ क्यूब कितनी तीन सेंटीमीटर है, after joining four cubes each of side three centimetre, अपने इसी तरीके के तीन क्यूब हमने ज्वाइन कर दिए, चार क्यूब हमने ज्वाइन कर दिए, it will become a cube, वो क्यूबॉइड बन जाएगा। तो हमने बता दिया क्यूबॉइड की लेंथ इतनी है, ब्रेथ इतनी हाइट है, सबको सब बिल्कुल समझ में आ रहा है। Two L B plus B H plus H L, ठीक है। सो टू है, एल मेरा कितना है बच्चों बारह, मल्टीप्लाई बी मेरा कितना है तीन, प्लस तीन मल्टीप्लाई तीन प्लस तीन मल्टीप्लाई बारह, ठीक है, सेंटीमीटर का स्क्वायर, क्योंकि हमारा एरिया स्क्वायर में आता है। टू ब्रैकेट में ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स प्लस थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स सेंटीमीटर का स्क्वायर, ठीक है। ये हो गया। आ, पता नहीं आपको दिखे नहीं दिखे, मैं थोड़ा यहाँ करता हूँ, ठीक है, यहाँ पे कर रहा हूँ। तो ये यहाँ पे सरफेस, सरफेस एरिया यहाँ पे चल रहा है, ठीक है, ये लो ऐसे कर रहा हूँ, है ना। चलो टू ये कितना है? थर्टी सिक्स और थर्टी सिक्स कितने होते हैं? सेवेंटी टू। सेवेंटी टू में हमने नाइन को प्लस करा तो हो जाएगा हमारा एट्टी वन। टू और ये एट्टी वन मल्टीप्लाई कर देंगे सेंटीमीटर का स्क्वायर, टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सेंटीमीटर का स्क्वायर, तो मेरा आंसर हो गया। ठीक है जी, चलिए हाँ जी, चलिए जी, क्वेश्चन नंबर टेन आ गया। काफ़ी भारी भरकम क्वेश्चन है, देखने में लग रहा होगा आपको काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है और ये काफ़ी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है, और डिफ़िकल्ट भी है। अगर आपने पहले नहीं किया तो बहुत से बच्चे इसको गलत कर देंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। Aditya has built a cubical water tank. Aditya ने, सॉरी मेरी आवाज़ थोड़ी ठीक कर लूँ, <clears throat> चलिए, Aditya has built a cubical water tank. Aditya ने क्यूबिकल वाटर टैंक को बिल्ड किया है with lid for his house, अपने हाउस के लिए, with each under the edge, under each under edge. देखो यहीं से हम समझ गए, पहले तो क्यूबिकल है, क्यूबॉइडल नहीं है, क्यूबिकल है। क्यूबिकल बनता है क्यूब से, तो मतलब क्यूब की बात कर रहे हैं। With each outer edge to 1.5, और उसकी साइड कितनी है, 1.5 मीटर है। He gets the outer surface of tank including the base covered with square tiles. देखो he gets the outer surface of the tank, tank के सरफेस की बात हो रही है, आउटर सरफेस की बात हो रही है, including the base, including the base. इसका क्या मतलब हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि जो हम टोटल SURFACE AREA निकालते हैं ना, ये उसकी बात नहीं कर रहा है, ये कह रहा है outer surface. Outer surface basically क्या होता है, लेटरल होता है, बेसिकली बाहर बाहर का, ठीक है। लेकिन इसने बोला इंक्लूडिंग द बेस, बेस को इंक्लूड करते हुए। तो ये बेसिकली बात कर रहा है कि आपके पास क्यूब का डब्बा है, क्यूबिकल डब्बा है फॉर एग्जाम्पल, उसका ऊपर का खुला हुआ है, तो आउटर सरफेस मतलब बाहर बाहर का चार और नीचे वाला एक फेस पाँच, पाँच फेस चाहिए। तो इसका SURFACE AREA क्या फॉर्मूला बनेगा, SURFACE AREA का फाइव ए स्क्वायर, छः ए स्क्वायर नहीं बनेगा, फाइव ए स्क्वायर बनेगा, क्योंकि ये बात कर रहा है आउटर सरफेस की of including the tank base. इसने बोला आउटर सरफेस मतलब बाहर बाहर का, बाहर बाहर का, लेकिन बेस के साथ, ठीक है। तो ये हो गया covered with square tiles of side 25 centimetre. अब जब वो आपका बन गया, मान लो एक इमेजिन करो कि छोटा सा डब्बा रखा हुआ है यार आपके घर में, ऊपर से खुला हुआ है, एक स्क्वायर डब्बा आपके घर में रखा हुआ है, ऊपर से खुला हुआ है, ठीक है। अब बाहर बाहर ना उसमें क्या करना है, इसको कवर करना है। क्या कवर करना है, स्क्वायर टाइल्स इसको कवर करनी है पूरी जगह, बाहर बाहर उसको स्क्वायर टाइल्स इसको कवर करनी है, समझ रहे हो। हाँ, नीचे भी कवर करनी है, मतलब पूरे में कवर करनी है, पूरे डब्बे में मान लो उसको स्क्वायर टाइल्स कवर करनी है। Find how much he would spend for tiles, बताओ कितना खर्चा आएगा टाइल्स का। If the cost of tiles is rupees four eighty per dozen, मतलब पर डजन मतलब बारह, मतलब बारह टाइल्स इतने की है, तो एक टाइल कितने की होगी, इसको बारह से डिवाइड करो चालीस रुपये आ जाएंगे, चालीस रुपये की एक टाइल होगी, ठीक है। चलो करते हैं। सबसे पहले अगर आपने मिस कर दिया तो मैं आपको बता दूं, ठीक है, काफ़ी सारे बच्चे, मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को फ्लो फ्लो में गलत करेंगे। आप ऊपर से करते हुए आ रहे हैं नाइन क्वेश्चन, ठीक है, टेंथ क्वेश्चन भी आप उसी हिसाब से करेंगे जब आप SURFACE AREA निकालेंगे। लेकिन इसमें एक गलती है, देखो ये मीटर की बात चल रही है, यहाँ पे सेंटीमीटर की बात चल रही है, तो दोनों सेम होना चाहिए भाई। जब आपने, जब ये मीटर है सेंटीमीटर है, ठीक है, तो फॉर एग्जांपल आपने इसका निकाल लिया SURFACE AREA मीटर में और आप सेंटीमीटर से कैलकुलेट करने में लगे हुए हैं, नहीं, इसको भी मीटर बना, बनाना पड़ेगा, फिर आपको इसको भी मीटर बनाना पड़ेगा, या फिर अगर ये सेंटीमीटर या फिर इसको भी सेंटीमीटर बना लो। ये तो बेसिक सा रूल है ना। एरिया अगर आप, अगर आपने एक एरिया निकाल लिया, अब इसी के ऊपर आपको टाइल्स लगानी है, तो जो स्क्वायर टाइल्स हैं उसको भी आपको मीटर में बनानी पड़ेगी, तो आप कैलकुलेट कर पाएंगे, या फिर इसको आप बना लें किसमें, सेंटीमीटर में। तो एक काम करते हैं, इसको हम नॉर्मली मीटर में ही करते हैं, बाद में बना लेंगे सेंटीमीटर में। देखिए कैसे करेंगे। देखिए सबसे पहले आप लिखेंगे side of cubical water tank कितनी है, 1.5 मीटर। SURFACE AREA कितना हो जाएगा, हैंस SURFACE AREA कितना है, five A square. Five A square क्यों होगा, outer surface of tank including the base, ठीक है। ये SURFACE AREA क्या है, ये हमारा आउटर SURFACE AREA है जिसमें बेस शामिल है। टोटल कितना होता है, छः। जब वो छः फेस, अच्छा पूरा बंद है, लेकिन अगर ऊपर से खुला हुआ है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, तो फाइव ए स्क्वायर हो गया, क्योंकि है ना आउट, देखो outer surface area including the base, तो फाइव। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, outer surface, outer surface, outer surface area including the base, या सिंपल लिखो SURFACE AREA इतना, ठीक है। चलो फाइव ए मतलब वन पॉइंट फाइव मीटर इसका स्क्वायर, ठीक है। तो आज मेरे पास है कैलकुलेटर, आप मल्टीप्लाई करते रहना, one point five multiply one point five, two point two five, तो फाइव ये कितना हो जाएगा, टू पॉइंट टू फाइव, और ये मीटर तो मीटर का भी स्क्वायर हो जाएगा भाई, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम फाइव से, तो ये हो जाएगा हमारा one one point two five metre का स्क्वायर। लेकिन ये सेंटीमीटर में है तो इसको मैं सेंटीमीटर में चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। तो कैसे करूँगा, इसको मल्टीप्लाई करूँगा बच्चों कितने से, देखो one one point two five multiply hundred multiply hundred, दो बार हंड्रेड से मल्टीप्लाई करूँगा। क्यों सर, मीटर को जब सेंटीमीटर में कन्वर्ट करते हैं तो one metre equals to hundred centimetre, very good. लेकिन जब वन मीटर का स्क्वायर है, मतलब दो बार मीटर है, तो हंड्रेड मल्टीप्लाई हंड्रेड सेंटीमीटर का square, metre square centimetre square में कन्वर्ट होता है बच्चों, ठीक है, मीटर, मीटर सेंटीमीटर में होता है। अच्छा ये सर ऐसे होगा तो सिंपल है, एक बार, दो बार, तीन बार, और सेंटीमीटर के ऊपर तीन बार। अगर ऐसा चार बार हुआ तो अब तो आप समझ गए, दो तो दो बार, और ये समझ गए ना, बस समझ गए तो बस समझ में आना चाहिए।
हाँ जी ये हो गया, मल्टीप्लाई कर देते हैं इसको, कितना हो गया देखो, मल्टी, अरे यार कितना था, one one point two five multiply चार ज़ीरो है ना सिंपल से, दो चार, ये आ गया वन वन टू फाइव दो ज़ीरो। ठीक है जी, कितना आ गया वन वन टू फाइव दो ज़ीरो आ गया। चलिए वन वन, अरे कहाँ गया, वन वन टू फाइव एक दो सेंटीमीटर का स्क्वायर। ठीक है, चलिए इतना समझ में आ गया। हाँ जी, अब देखिए आगे हम क्या करेंगे। SURFACE AREA तो हमारा निकल गया, अब बात चल रही है स्क्वायर टाइल्स की। ठीक है, तो हम निकालेंगे, आ, पहले हम लिखेंगे एक स्क्वायर टाइल है। ठीक है, स्क्वायर टाइल मतलब ऐसे स्क्वायर टाइल है पच्चीस पच्चीस, तो हमने लिखा side of a square tile कितनी बच्चों, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। साइड कितनी है, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। लेकिन अब ध्यान दो ना, मान लो कि ये हो गया, मान लो ये है, मान लो एक एरिया, इसमें आपको लगानी है टाइल्स लगानी है ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर है उसकी। ठीक है, आपको टाइल्स लगानी है ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। ठीक है, अब देखिए side of a square tile twenty five centimetre, तो इसका भी एरिया निकालना पड़ेगा ना। देखो ये एरिया बेसिकली क्या है, एरिया। तो ये जो स्क्वायर टाइल्स है वो कितना एरिया लेंगी, एक स्क्वायर टाइल कितना एरिया लेगी, इसमें से कितना एरिया लेगी, तो पहले उसका भी एरिया निकालना पड़ेगा। तो हम निकालेंगे एरिया ऑफ स्क्वायर टाइल, है ना, कितना हो जाएगा बच्चों, टाइल्स लिख दो, कितना हो जाएगा स्क्वायर टाइल, कितना हो जाएगा, सॉरी अरे one second, area, area of square tile मतलब एक का एरिया निकाल लेते हैं, एरिया ऑफ स्क्वायर टाइल कितना हो जाएगा, साइड इंटू साइड होता है फॉर्मूला, तो पच्चीस इंटू पच्चीस सेंटीमीटर का स्क्वायर मैंने पहले लगा दिया, सिक्स ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर का स्क्वायर। ये सबको समझ में आ गया बच्चों, ठीक है। अब मुझे इसमें जो है एक टाइल मतलब सिक्स ट्वेंटी फाइव उसका एरिया है, तो जब मैं ये टाइल इसमें लगाऊंगा, मान लो इसका एरिया कितना है, इस बड़े वाले का एरिया कितना है one one two five zero zero, अब मैं इसमें सिक्स ट्वेंटी फाइव मान लो ये हो गया, इतनी जगह इतना एरिया ले लिया इसने, तो इसमें से सिक्स ट्वेंटी फाइव माइनस कर दो, फिर कुछ आंसर आएगा, फिर इतना और ले लिया, फिर उसमें से सिक्स ट्वेंटी फाइव माइनस कर दो, फिर कुछ आंसर आएगा, फिर इतना एरिया और ले लिया, फिर सिक्स ट्वेंटी फाइव माइनस कर दो, फिर कुछ आंसर आएगा। समझ गए? तो ऐसे सिक्स ट्वेंटी फाइव माइनस करते चलो करते चलो करते चलो, यहाँ तक कि पूरी की पूरी टाइल्स क्या हो जाए हमारी, ये पूरी की पूरी जगह हमारी भर जाए। तो हमें अब दिमाग लगाओ अपना बच्चों, ये पूरा एरिया हमारा कितना है one one two five zero zero, मैंने इसमें से इतना एरिया लिया सिक्स ट्वेंटी फाइव, तो इसी पूरे नंबर को, इसी पूरे नंबर को अगर मैं सिक्स ट्वेंटी फाइव से डिवाइड कर दूं तो मुझे पता चल जाएगा कितनी टाइल्स चाहिए। देखो मैं आपको दिखाता हूँ, one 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 two five double zero divided by six two five, इतनी इतनी टाइल्स चाहिए, इतनी टाइल्स चाहिए मुझे, कितनी टाइल्स चाहिए, इतनी टाइल्स चाहिए। अगर आपको यकीन नहीं हुआ तो इसका उल्टा करो, मैंने डिवाइड करा है ना, उल्टा करो। 625 को 180 से आप क्या करके देखो, मल्टीप्लाई करके देखो। जब आप 625 को मल्टीप्लाई करेंगे, देखो 180 मल्टीप्लाई 625, 12500, वापस यही नंबर आ जाएगा। इसका मतलब मुझे 180 टाइल्स चाहिए। समझ में आ गया? इस पूरे का एरिया है, ठीक है। कभी भी देखो सिंपल है, सिंपल बताता हूँ। मान लो कि एक बड़ा सा रूम है, मान लो ये हमारा, ये मान लो ये हमारा रू, ये मान लो एक रूम है, इसमें आप आम की पेटी रख रहे हो फॉर एग्जांपल, एक आम की पेटी ने इतनी जगह ली, दो आम की पेटी ने इतनी जगह ली, तीन आम की पेटी ने इतनी जगह ली, तो बताओ आ, दस आम की पेटी कितनी जगह लेंगी। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपसे बताओ 180 आम की पेटी कितनी जगह लेंगी, तो आपने बोला 180 आम की पेटी जगह लेंगी। अगर एक आम की पेटी 625 ले रही है तो 180 आम की पेटी लेंगी 112500, है ना। तो इसका उल्टा चलो, उल्टा, क्योंकि हमें ये नहीं दिया हुआ, हमें ये दिया हुआ है। तो एक आम की पेटी ने इतनी जगह ली, एक आम की पेटी ने, तो एक आम की पेटी यहाँ पे कितनी जगह ले रही है, कितनी जगह ले रही है, मैं इसको डिवाइड कर दूंगा 625 से। जब मैं इसको 625 से डिवाइड करूँगा तो आंसर कितना आएगा, 180। तो मुझे ये समझ में आ गया कि एक आम की पेटी ने इसकी इतनी जगह ले ली और ऐसी 180 आम की मुझे पेटी चाहिए जब जो इतनी जगह लेंगी, ठीक है। समझ में आ गया ना। हाँ, तो क्या करना है, डिवाइड करना है, ठीक है। चलिए अब मैं आपको कराता हूँ, पहले मैं इसको रब कर देता हूँ, मैं आप लिख लेता हूँ क्या क्या आया मेरा, कहीं मैं भूल जाऊँ। वन वन टू फाइव दो ज़ीरो और सिक्स ट्वेंटी फाइव, ठीक है। चलिए इसको थोड़ा रब कर देते हैं बच्चों, जगह नहीं है, फिर अगले वाले में कराऊंगा। हाँ जी, अब देखिए, अब हमने ये आ गया ना हमारे पास, अब हम निकालेंगे, देखिए क्या निकालना था हमें, हम्म, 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 हम्म। ये आ गया हमारा, ये, ये हमारा स्क्वायर का एरिया आ गया, ठीक है। अब he gets the outer surface हो गया, cover, find how much tile, ठीक है। हमें how much tile, find how much, हाँ पहले हम निकालेंगे, यहाँ पे लिखेंगे आप टाइल्स नीडेड या required to cover to cover one one two five zero zero centimetre square area. इतना एरिया कवर करना है ना, इतना एरिया कवर करने के लिए हमें कितनी टाइल्स चाहिए, तो क्या लिखेंगे हम, one one two five zero zero divided by six twenty five, ठीक है। ये लीजिए ऐसे ये लिख देंगे, तो सेंटीमीटर का सेंटीमीटर कर दिया, इसको डिवाइड करोगे कितना आएगा, हम कर रहा वन एट्टी आएगा, वन एट्टी, ठीक है। दोबारा से ये था डिवाइड six twenty five, one eighty है ना। कितनी चाहिए हमें, वन एट्टी, हमें वन एट्टी टाइल्स चाहिए। समझ में आ गया। अच्छा, अब हमें वन एट्टी टाइल्स चाहिए ना, अब हम निकालेंगे cost of टाइल्स कितना दिया हुआ है हमें? पर डजन के हिसाब से हमें दिया हुआ है। कितना है बच्चों? रुपीज़ फोर एट्टी ठीक है? So cost of per dozen मतलब ट्वेल्व टाइल्स कितनी है? रुपीज़ फोर एट्टी हमें निकालनी है वन की, क्योंकि जब वन की निकालेंगे, उसके बाद हम वन एट्टी की निकालेंगे। मैंने आपको सिखाया था, आपको ज़्यादा दिया है, पहले आपको वन का निकालना पड़ता है। So cost of one tile so बारह से कम मतलब कम पे जा रहे हैं तो डिवाइड करेंगे। ज़्यादा ज़्यादा पे जाते हैं तो मल्टीप्लाई तो कितना हो गया बच्चों? ये हो गया मेरा rupees forty hence cost of one eighty tiles ज़्यादा से पहले पहले ज़्यादा से कम पे जाते हैं। अगर मैं बारह से डायरेक्ट वन एट्टी पे नहीं जा सकता, क्योंकि मुझे पहले एक ही पता होनी चाहिए कि वन टाइल कितने की है। बारह से डायरेक्ट वन एट्टी पे जाऊँगा कि चलो बारह इतनी है तो वन एट्टी से मल्टीप्लाई कर दूँ, नहीं, पहले वन पे जाना पड़ेगा, फिर वन एट्टी पे जाना पड़ेगा। अब वन की कितनी है? रुपीज़ फोर्टी है तो वन एट्टी की कितनी हो जाएँगी बच्चे बताओ? रुपीज़ फोर्टी तो है ही वन एट और वन एट्टी हो जाएगा, वन एट्टी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर कितना आ जाएगा? अठारह फोर कितना होता है? सेवेंटी टू, चेक करते हैं। One eighty multiply forty, seven two दो ज़ीरो ज़ीरो, सेवन टू दो ज़ीरो ज़ीरो, ये मेरा आंसर हो गया। ठीक है बच्चों, ये क्वेश्चन मैंने आपको करा दिया, काफ़ी डिफिकल्ट सा क्वेश्चन था, मगर आपको समझ में आ गया होगा। पहले आपको क्या करना है, पहले आपको outer surface of tank including the base ये निकाल लेना है फाइव ए स्क्वायर करके, क्योंकि इसमें बार बार चार फेसेस की बात चल रही है और नीचे की बात चल रही है, बेस की बात चल रही है, ऊपर की बात नहीं चल रही है। फिर हमें स्क्वायर टाइल्स है पच्चीस सेंटीमीटर, हमें पच्चीस सेंटीमीटर की स्क्वायर टाइल्स लगानी है। तो हमने क्या करा, हमने स्क्वायर टाइल का भी एरिया निकाल लिया कि जो स्क्वायर की जो टाइल्स है वो कितना एरिया लेंगी। ठीक है, एक बड़ा एरिया है, उसमें से स्क्वायर की टाइल जब हम उस पर चिपकाएंगे तो कितना एरिया लेगी। दूसरी बात, ये मीटर सेंटीमीटर है तो इसको हमने एडजस्ट कर लिया, ठीक कर लिया। ठीक है, आप मीटर को सेंटीमीटर पहले ही कर, कैसे भी करो, आपकी मर्जी है, कैलकुलेशन आपको करनी है। ठीक है, उसके बाद हमने क्या करा, उसके बाद हमने ये निकाल दी कितनी टाइल्स चाहिए, ये वाला मैंने आपको कॉन्सेप्ट समझा दिया था कि मैंने डिवाइड क्यों करा है। उसके बाद फिर हमने सिंपल से निकाल दिया। ठीक है, चलो रब करते हैं।